Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हो आज? तो आज का टॉपिक कुछ अलग होने वाला है। आज का टॉपिक होने वाला है ऑन स्टोरेज। अगर आप एक प्रोफेशनल फोटोग्राफर हो तो पता है कि स्टोरेज एक बहुत ही इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट है हर एक फोटोग्राफर, सिनेमाटोग्राफर या वीडियोग्राफर के लिए। तो आज का टॉपिक ये है कि एक्चुअली में कितना स्टोरेज चाहिए। मैं ये एक्सटर्नल स्टोरेज की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं कर रहा हूँ in camera storage, in camera S D cards. देखो, मैं तो खुद एक प्रोफेशनल फोटोग्राफर हूँ और मुझे बहुत सारा स्टोरेज यूज़ होता है, क्योंकि कभी कभार back to back photo shoots, video shoots होता है, तो मैं स्टोरेज को एक्सटर्नल स्टोरेज में स्टोर करने के लिए टाइम नहीं मिलता है, तो S D card side में रखना पड़ता है और नया S D card डालना पड़ता है। तो इस तरह से आखिर को आपको कितने S D cards चाहिए? वेल the right answer किसी को पता नहीं है, लेकिन जितने ज़्यादा है उतने बेटर है। मैं खुद मेरा S D card का कलेक्शन दिखाता हूँ आपको। फिलहाल तो ये केस में मेरे पास ऑलरेडी आठ S D cards है, देख लेना। तो ज़्यादा देखो, S D card two hundred M B के रीड राइट स्पीड से अच्छा खासा काम होता है। ऑफ कोर्स अगर आपको इससे फास्ट स्पीड वाला S D card चाहिए तो ज़रूर ले लेना चाहिए। देखो, मैं तो कहूँगा जितने बेटर, जितने फास्ट S D cards या C F express cards आप खरीदते हो उतना बेटर है आपका, उतना शटर स्पीड फास्ट होता है। जब आप कंटिन्यूस शूटिंग में करते हो तो उतने ज़्यादा आपको फ्रेम्स पर सेकंड आ जाते हैं। तो आज का टॉपिक ये है कि देखो, S D cards जितने ज़्यादा है आपके पास उतना बेटर है। ऑफ कोर्स ये इनको थोड़ा महंगे आते हैं। लोग क्या करते हैं कि मैक्स टू मैक्स तीन या चार ही S D card रखते हैं और वो प्रोफेशनल फोटो शूट करने जाते हैं। और you know आपको कभी कभार कमी हो जाती है कि S D card में स्पेस नहीं हो जाता है। आप कुछ इम्पोर्टेंट इवेंट शूट कर रहे हैं, आपको लगता है कि ये इवेंट के बाद मैं दूसरा इवेंट कर दूंगा सेम S D card से, स्पेस ख़त्म हो जाता है और आपके पास बैकअप की तरह S D cards नहीं रहते हैं। तो यहाँ पे I would always suggest कि आप एटलीस्ट छः S D cards या C F express cards रखें, उससे आपका ही बेनिफिट है, आपको कुछ नुकसान होने नहीं वाला है। इन केस इमरजेंसी में कभी कोई S D card या C F express card आपका ख़राब हो जाता है तो आपके पास ऑलरेडी बैकअप में चार S D card या पांच S D cards रहते हैं। सेकेंडली देखिए, S D cards में जितना भी डेटा होता है वो आप हमेशा एक्सटर्नल हार्ड डिस्क में स्टोर करते हैं या आपके क्लाउड स्टोरेज में करते हैं, लेकिन back to back back to back shoots रहते हैं तो उतना टाइम नहीं मिलता है अनटिल एंड अनलेस आपके पास एक असिस्टेंट है। तो इसलिए जितने ज़्यादा काम आप करते हो उतने ज़्यादा एसडी कार्ड्स आप रख सकते हो। कभी कभार क्या होता है कि क्लाइंट को एक महीने बाद या दो महीने बाद फोटो में कुछ चेंजेस या वीडियो में कुछ चेंजेस चाहिए होता है, तो मैक्स टू मैक्स मेरे पास जो एसडी कार्ड्स रहते हैं, मेरे जो इवेंट्स रहते हैं, मैक्स टू मैक्स एक एक डेढ़ महीना तक वो SD card में रहते हैं, क्योंकि मैं दूसरे एसडी कार्ड्स यूज़ करता हूँ। जब तक मैं वो अपने एक्सटर्नल स्टोरेज या क्लाउड स्टोरेज में डेटा ट्रांसफ़र नहीं करते था तब तक SD card में वो डेटा रहता है। तो आज का वीडियो कैसे लगा आप ज़रूर कमेंट करके बताना, और ये बताना कि आप कितने एसडी कार्ड्स यूज़ करते हो, आप किस तरह का फोटोग्राफी यूज़ करते हैं, ठीक है। Alright, thank you. Actually video ख़त्म नहीं हुआ है। सो सो आज का वीडियो एसडी कार्ड्स के ऊपर था, तो मैं सोच रहा हूँ कि giveaway कर दूँ। तो ये रहे मेरे पास दो S D cards of sixty four G B each. ये सैंडिस्क के है जिसका two hundred M B P S का रीड और ninety M B P S का राइट स्पीड है। तो ये कार्ड्स भी आपके हो सकते हैं। आपको बस बस चैनल को सब्सक्राइब करना है, कमेंट्स में SD card लिखना है और मेरे इंस्टाग्राम में फॉलो करना है। तो आप में से कोई भी दो लकी विनर्स ये कार्ड्स जीत सकते हैं। तो ये giveaway November twenty fifth तक ऑन है। मिनिमम दो हज़ार सब्सक्राइबर्स होना ज़रूरी है, तब जाके मैं ये कार्ड्स दे दूंगा, ठीक है। तो आज का वीडियो इतना ही था। Thank you.